हम हाई गाइस तो वह थोड़ा सा बीडियो थोड़ा कट गया था ठीक है गलती से कट गया था इसके इसके हो गया जाएगा है और उसके बांद में इसमें इंग्जांपल्स भेरा भी दिया जाएंगे ओके तो देखो इसको पहले मैं रिई कर दे हुआ हूँ बात हम सबसे पहले करेंगे किसकी जायलम की, जायलम नहीं भई, जायलम, ओके, जायलम की हम बात करेंगे, तो जायलम क्या होता है, सबसे पहले की अगर बात करेंगे हम जायलम, यह इस टॉपिक ओट होता है, जायलम, तो जायलम क्या होता है, यह जायलम होता है, जायलम is made of dead cell यह किसे मिलके बने होते हैं यह dead cell से मिलके बने होते हैं कौन जायलम ठीक है और जायलम के क्या होते हैं जायलम के four types होते है अच्छा जायलम में एक point और क्या बताए गया था जायलम क्या होता है unique यह क्या होता है जाइलम जाइलम जो होता है जाइलम is a unidirectional यह कौन से directional में होता है एक direction में क्यों होता है unidirectional ओके और इसमें कुछ भी point और इसमें कुछ point एड़ कर लो और इसमें यह दूसरा point हो गया यह तीसरा point इसमें क्या कर लेंगे हम सब इसमें क्या होता है, it has it has four types of cell four types ठीक है, it has four types जायलम्स क्या होता है, इसमें क्या होता है, four types के skaill होता है सबसे पहला इसमें होगा नहीं, इसमें चार types के हैं तो numbering कर दे रहा हूँ, तो 3, 1, 4, सबसे पहला जो आपका होगा, जायलम पैरंट काइमा होगा जाइलम जाइलम पैरंट काइमा दूसरा क्या होगा ट्रेकिड्स होगा सबसे पहला जाइलम पैरंट काइमा फिर हम सब का होगा ट्रेकिड्स ट्रेकिड्स तीसरा अगर इसमें तीसरे की अगर बात करेंगे तो इसमें होगा vessels और फिर अगर चोथे की बात करेंगे तो इसमें होगा जाइलम जाइलम होगा fibers जाइलम fibers होगे तो ये तो हो गया all about किसके बारे में जाइलम के बारे में तो इतना point note कर लो अब मैं साइड हड़ जा रहा हूँ तो i hope इतना होगै होगआ ठीक है जाइलम हो ल गाम ये पूरा होगै है अब दूसरे की हम बात करेंगे किसके phloem की किसके बात करेंगे हम सब phloem क्या होता है तो दूसरा हम topic उठाते है दूसरा क्या है इसमे फ्लोem philem नहीं बोलेंगी इसको phloem बोला होता है तो फ्लोम देखो इसमें फ्लोम क्या होता है फ्लोम जो होता है अन्जब का न इट इस मेड अप ओफ लिविंग सेल यह किसे बने होता है living cell से ये मिलके बने होते हैं ठीक है और इसका जो होता है direction इसका क्या होता है ये bi-directional होता है ठीक है bi-directional मैंने बताया था ठीक है food को ये transport करेगा एक जगा से दूसरे जगा तक ये आराम से पहुझा देता तो ये bi-directional होता है ठीक है और इसमें इसके कितने टाइपस के इसके भी सेल होंगे इसमें क्या होगा इसमें फोर टाइपस के सेल होंगे पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा तो सबसे पहला क्या होगा, सीब ट्यूब होगा सीब ट्यूब्स, ओके, फिर होगा कंपेनियन सेल, सीब ओएम, पी ये एन आई, ओयन कंपेनियन सेल होगा, ठीक है फिर तीसरे अगर पॉइंट में अगर हम बात करेंगे तो फ्लोयम फाइबर्स होगा phloem fibers ठीक phloem fibers चोथे कि अगर हम बात करेंगे तो चोथा होगा phloem parent kai ma phloem parent parent kai ma ओके तो ये तो बात होगी overall इसकी phloem phloem क्या होता है it is made of living cells और ये gylam क्या होता था it is made of dead cell ये dead cell से मिलके बना होता है ये living cell से मिलके बना होता है और इसमें क्या होता था जाइलम में ये unidirectional होता था phloem क्या होता है ये bidirectional होता है it has following element it has four types of cell किसमे इसमें phloem में ठीक है siep tubes, companion cell, phloem fibers phloem parent kai ma so इतना point हम सब का बन गया है और आपको अगर पसंद आये ठीक है अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप पीछे करके फिर से भी इसको देख सकते है बात आगे समझ में और इसमें एक और point की बात आप comment करके ज़रूर बताना है कि आपको वीडियो कैसा लगा और किस topic पर वीडियो चाहिए mostly मैं तो 9th 10 तो बना के ही रहूंगा चाहे जो 9th 10 तो बनेगा ही हर हाल में पक्का वो बनेगा लेकिन आपको और कौन से point में confusion हो रहा है उसको बताएंगे तो मैं नए सिरे से उस वीडियो को बनाना इस्टार्ट करूंगा फिर से ओके सो see you soon बाई बाई कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपको कैसा लगा वीडियो के